ऐसी कई घटनाएं हो रही हैं जिसमें लग रहा है कि भाजपा और जदयू के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। कम से कम नीतीश खेमे को इस बात का एहसास है कि भाजपा पावर गेम जो है बिहार में वो खेल रही है और इतना ही नहीं, भाजपा ने प्रॉक्सीज बिठा रखे हैं। अब नीतीश कुमार जिस तरीके से अपनी ताकत को बढ़ा रहे हैं, ये जो पंचरत्न है, ये इस बात पर एडमेंट हो गए हैं और कह रहे हैं कि नीतीश कुमार चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन भाजपा से अलग होने के बाद सवर्णों की आवश्यकता पड़ेगी नीतीश को। वो एक बड़ा वोट बैंक जो भाजपा का बंधुआ बनना नहीं चाहता है, केवल इसलिए कि मुझे वो पसंद नहीं है, मैं आपको पसंद नहीं करूंगा। ऐसे जो समझदार वोटर्स हैं उनको अपनी तरफ नीतीश कर सकते हैं।
नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. पंचनामा के इस खास शो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम बता दें कि इस खबर में हमारे संपादक डॉक्टर नंबर मिश्रा खबरों की चीर फाड़ करते हैं, एक ही खबर को अलग अलग एंगल से समझाने की कोशिश करते हैं, साथ ही साथ अलग अलग रेफरेंसेस की मदद से। हम बता दें कि इस वक्त बिहार की सियासत में भूचाल मचा हुआ है। एक तरफ सत्ता पक्ष विपक्ष आमने सामने है, लेकिन उससे भी लड़ाई बीजेपी और जेडीयू के बीच में है, जो बिल्कुल कह सकते हैं शातिराना तरीके से हो रहा है और लगातार एक दूसरे को कमजोर करने की कोशिश हो रही है। और इसी को लेकर के हम आज बात करेंगे किस तरीके से जेडीयू और बीजेपी के बीच में अंदरूनी संघर्ष चल रहा है और लगातार नीतीश कुमार की क्रेडिबिलिटी को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है। तो जेडीयू ने क्या नया दाव जो है चला है, हम इस पर बात करेंगे। सर, Bihar की सियासत में एक तरफ तो सत्ता पक्ष विपक्ष सामने आमने सामने है, तो लोगों को दिख जाता है स्पष्ट रूप से कि हाँ, मतलब महागठबंधन के नेता तेजस्वी यादव कुछ बोल रहे हैं और जो है इसको क्रॉस कर रहे हैं बीजेपी के नेता। लेकिन जब जेडीयू और बीजेपी के बीच जिस तरह की लड़ाई हो रही है, हम लोग जब उसको रिसर्च करते हैं, आप जब चर्चा करते हैं, तब पता चलता है कि ये आ, बिना रिसर्च के पता नहीं चल पाएगा कि बीजेपी और जेडीयू के बीच में क्या चल रहा है। तो कोल्ड वॉर कह सकते हैं।
कोल्ड वॉर है,
तो सर क्या चल रहा है, कैसे जेडीयू किन रणनीतियों की मदद से जो है बीजेपी को लगातार कम, कमजोर करने की कोशिश कर रही है?
एक एग्जैक्ट रेफरेंस नहीं बताऊंगा उसके, क्योंकि बहुत सारे ऐसे रेफरेंसेस हैं, लेकिन विधानसभा की प्रोसीडिंग्स को अगर आप देख रहे हैं, दर्शकों से मैं बात कर रहा हूं, तो आपको कोई एक इंस्टेंस मुझे बताने की जरूरत नहीं है, एक खास घटना बताने की जरूरत नहीं है।
जी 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 जी
कई ऐसी घटनाएं हैं जिसमें भाजपा और जदयू या भाजपा के ही दो पक्ष के लोग, ये मतलब तेजस्वी यादव बस मूक दर्शक बने हुए हैं, गाल पे हाथ रख के सुन रहे हैं कि ये आपस में ही लड़ रहे हैं, हमें कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है।
हम्म जी जी
पावर वॉर इतना तगड़ा चल रहा है और सबके एक प्रॉक्सी बैठे हुए हैं वहां, सब बड़े नेता जो इतने हैं, सुशील मोदी हो चाहे उनके गुट के नेता हो, सबका वहां प्रॉक्सी बैठा हुआ है कोई ना कोई।
जी सर तारकिशोर प्रसाद कहते हैं आप मेरे जवाब नहीं मेरे तेवर को समझिए, और बीजेपी के विधायक को ही कहते हैं।
आप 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 रिपीट कर दिए उस इंस्टेंस को, मैंने कहा कि स्पेशल इंस्टेंस नहीं कहूंगा, लेकिन ऐसी कई घटनाएं यही नहीं, शाहनवाज हुसैन का नीतीश कुमार के खिलाफ जो आज आपने बताया, ऐसी कई घटनाएं हो रही हैं जिसमें लग रहा है कि भाजपा और जदयू के बीच सब कुछ ठीक नहीं है।
मजेदार वाक्य था ये।
कम से कम नीतीश खेमे को इस बात का एहसास है कि भाजपा पावर गेम जो है बिहार में वो खेल रही है और इतना ही नहीं, भाजपा ने प्रॉक्सीज बिठा रखे हैं।
जी।
अब यहां समझिए, ये बात तो स्पष्ट हो गई ना, आज जो नीतीश कुमार और मुकेश सहनी के बीच जो गुफ्तगू हो रही है हमारे माध्यम से, इससे ये बात तो क्लियर हो गया ना कि ये मुकेश सहनी जो हैं वो भाजपा के लाई हैं, एनडीए का हिस्सा नहीं है।
जी। जी।
अगर यही बात मांझी जी कर देते तो शायद उसका रिएक्शन अलग होता।
जी।
देखिए, मांझी जी के बेटे ने किया भी है। एक समय था जब मांझी जी खुद जब थे बिहार के सीएम, तो उनके उनके बेटे की कई कंट्रोवर्सी थी, मैं फिर किसी इंस्टेंस का नाम नहीं लूंगा।
जी। जी।
ऐसा ही नहीं, आज नीतीश कुमार को कहीं ना कहीं आईना भी मुकेश सहनी ने दिखा दिया। जब लालू यादव वाली जेपी सेतु वाली वो घटना याद दिलाई कि आप भी तो लालू यादव को लेकर गए थे बड़े भाई के तौर पर, अपने भाई है ना बनाकर ले गए थे, आप तो सदन में बोलते हैं कि भाई है लालू यादव, तो जेपी से उनके जन्मदिन जेपी सेतु के उद्घाटन में आप लेके साथ में थे मौजूद, तो किस प्रोटोकॉल से वो थे?
जी।
और इन्हीं छोटी मोटी बातों का नोकझोंक का जो व्यापक असर है वो होता है। नीतीश कुमार अपनी ताकत को बढ़ाने में लगे हुए हैं, ये हम देख रहे हैं। जिस दिन से उन्होंने ओथ लिया था उस दिन उन्हें एहसास हो गया था ये जो उधार का सिंदूर है ना, ये ज्यादा दिन माथा में टिकेगा नहीं, ये बह जाएगा दो चार बार नहाने के बाद।
जी। जी।
और नीतीश जी तो खैर गंगा स्नान करते ही रहते हैं। ये एक एक करके अपनी ताकत को अलग अलग समीकरणों के माध्यम से, चाहे लवकुश और लवकुश पर तो हम बहुत चर्चा कर चुके हैं, इसलिए मैं नहीं चर्चा बात ज़्यादा करूंगा, लेकिन ये हमारे दर्शकों को भी अच्छे से पता है कि लवकुश कितना इंपॉर्टेंट हो गया नीतीश कुमार के लिए इस वक्त।
जी।
उतना ही नहीं, यहाँ तक कि आपने खबर ये भी हमारे ही माध्यम से सुनी है कि उपेंद्र कुशवाहा को अपनी पार्टी में विलय कराने की बात तक चल रही है। ये किस समीकरण के आधार पर हो रहा है? ये किस राजनीतिक संभावनाओं को तलाशा जा रहा है? आखिर है क्या उपेंद्र कुशवाहा के पास इस वक्त? कितने विधायक लेकर वो आएंगे? कोई नासमझ व्यक्ति भी समझ सकता है इस बात को कि नीतीश कुमार अपनी ताकत बढ़ाने में लगे हुए हैं। डूबते को तिनके का सहारा, लंगड़े के लिए लकड़ी भी बैसाखी।
जी।
किसी भी चीज का वोट लेकर नीतीश कुमार अपने आप को खड़ा करना चाहते हैं, मजबूत करना चाहते हैं, और भाजपा सामने से ये बातें देख रही है। देखिए, डिफरेंस बड़ा है भाजपा और नीतीश कुमार के बीच, लेकिन इतना बड़ा भी नहीं है कि पाटा नहीं जा सके। और जिस रफ्तार में नीतीश कुमार है, <laughs> भाजपा को थोड़ा बेचैनी बढ़नी चाहिए। लेकिन ये बात भी सही है कि नीतीश कुमार के पास भी ऑप्शंस लिमिटेड है, भाजपा के पास तो ऑप्शंस ही नहीं है नीतीश के अलावा।
जी।
अगर नीतीश कुमार भाजपा को छोड़ते हैं तो भाजपा को चुनाव कराना पड़ जाएगा, लेकिन नीतीश कुमार को सत्ता में आने के लिए चुनाव करने की आवश्यकता नहीं है।
जी, बिल्कुल। जी।
उन्हें वो अपना तिकड़म लगा लेंगे, आसपास बहुत कुछ है, इतना पानी है कि वो चला लेंगे अपना जीवन। लेकिन इन समीकरणों को साधने में नीतीश कुमार ने जो हड़बड़ी दिखाई है, इससे बिहार के बड़े बड़े राजनीतिक चिंतकों को, मैं छोटे मोटे बात नहीं कर रहा हूं, जो टीवी या यूट्यूब चैनल पे आके ज्ञान देते हैं, मरीच ही जो होता है ना हल्दी, उसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, पंचफोरन की बात कर रहा हूँ।
जी। जी।
बिहार की राजनीति के ऐसे धुरंधर जो घरों में बैठे हुए हैं केवल इसलिए क्योंकि उनको सत्ताधारी दल के खिलाफ लिखने नहीं दिया जा रहा है।
जी।
इसमें भी नाम नहीं लूंगा किसी का मैं, लेकिन लेकिन मैं उन लोगों को अपने गुरु की तरह मानता हूँ।
नाम बहुत सारे हैं जी। जी।
नहीं, मैंने कभी पढ़ाई उनके अंडर में नहीं की, लेकिन उनको देखकर सीखा है एकलव्य की तरह, लेकिन उठा है जिंदा।
जी। जी।
अब नीतीश कुमार जिस तरीके से अपनी ताकत को बढ़ा रहे हैं, ये जो पंचरत्न है, ये इस बात पर एडमेंट हो गए हैं और कह रहे हैं कि नीतीश कुमार चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। चुनाव तो है नहीं बिहार में, तो फिर किस चुनाव की तैयारी करें? यूपी में जाएंगे, असम में जाएंगे, बंगाल में जाएंगे, कहाँ जाएंगे? जहां जाए, लेकिन झारखंड से अलग इनके लिए कुछ नहीं होने वाला है। सीट जीत कर नहीं आने वाले हैं। आ भी जाएंगे तो भाजपा अरुणाचल वाला रिपीट कर सकती है।
जी।
इनके लिए कोई बड़ा बेनिफिट अवेट नहीं कर रहा है इन चुनाव में, तो फिर किस चुनाव की तैयारी कर रहे हैं? उस चुनाव की जिसकी चर्चा हम कर रहे हैं, जिसकी चर्चा बिहार के वो चैनल कर रहे हैं जिन्हें राजनीति की समझ है। बिहार में एक अदृश्य चुनाव दिख रहा है। जिस वक्त नीतीश कुमार पर दबाव भाजपा का बढ़ जाए या भाजपा को लगे कि नीतीश कुमार के साथ चलना संभव नहीं है, या भाजपा को इस बात का भ्रम हो जाए कि वह आत्मनिर्भर हो गई है, तो कुछ ना कुछ होगा। अब उसे चुनाव कहिए या जो कहिए, लेकिन इन परिस्थितियों तक पहुंचने के लिए नीतीश कुमार को अपनी ताकत मजबूत रखनी होगी। वो गलतियां रिपीट नहीं की जा सकती हैं जो पिछली बार हुई थी। चिराग पासवान के पीछे हाथ धोकर नीतीश कुमार क्यों पड़े हुए हैं? क्यों चिराग पासवान की राजनीति को कमजोर करना चाहते हैं? क्यों उनके परिवार में, उनके घर में, उनके लोजपा में लगातार टूट मचाने की होड़ लगी हुई है? उस चक्कर में घोटाले तक हो जा रहे हैं, नेताओं का नाम गलत बोल दे रहे हैं, जो नहीं ज्वाइन किए हैं उनका भी नाम घोषित हो जा रहा है। ये हड़बड़ी क्यों? किसकी बेटी की शादी हो रही है? किसका बारात आ रहा है? इतनी बेचैनी क्यों है? समधी की तरह उल्टा लुंगी पहन के क्यों बाहर आ पा रहे हैं? ये साबित कर रहा है कि नीतीश कुमार किसी हड़बड़ी में हैं। उस उपेंद्र कुशवाहा को जिसको तिरस्कृत करके आप बाहर कर देते हैं, उसे अपने साथ क्यों रखना चाहते हैं? मांझी जिसे आपने, मैं तो शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकता हूं, जो आपने किया है बंद दरवाजों में आपने जो शब्दों का प्रयोग किया है नीतीश जी, वो हम नहीं कर सकते मांझी जी के लिए। और आपने उन, उनके साथ ऐसी परिस्थितियां बनाकर अपने साथ फिर वापस क्यों लाया? आपको एहसास था कि चिराग डैमेज करेगा। उस वोट बैंक को आपने साधने की कोशिश की अलग अलग माध्यमों से। फिर आपने क्या किया? फिर आपने कहा कि ठीक है, अब जब चिराग पासवान का वोट बैंक हमारे पास आ जाएगा लवकुश के माध्यम से, जो निर्दलीय विधायक हैं उनको लेकर आए, जमा खान को तोड़कर लेकर आए, इनके भी एक विधायक को लगता है तोड़ ही लेंगे चिराग पासवान के।
एमएलसी तोड़ ही लिया भाजपा ने। तो अब ऐसी स्थिति में अब इन्हें भाजपा के समक्ष खड़े रहने के लिए भाजपा के पास कोई बड़ा vote core bank, vote bank नहीं है। ये आप भी समझ लीजिए, आप भी समझ लीजिए। भाजपा के पास वो वोट बैंक है जो तत्कालीन नीतीश के खिलाफ लोग थोड़े हैं, सवर्ण जाति के, और वो जो कि डर जाते हैं, याद रखिएगा इस बात को, आपने चुनाव में मेरे साथ महसूस किया है, जो डर जाते हैं जंगल राज का नाम लेने से, यानी राजद के एंटी वोटर्स, सवर्ण, बड़ा हिस्सा सवर्ण का राजद के राजद के खिलाफ वोट करता है, ये बात तेजस्वी यादव भी मानते हैं और इसी आधार पर अपनी रणनीतियां राजद भी बनाती है। जरूर हम कहेंगे कि एडी सिंह और जो बिस्कोमान के अध्यक्ष हैं, एमएलसी भी हैं राजद के, सुनील सिंह, उनके माध्यम से साधने का प्रयास किया था, लेकिन ये आप भी जानते हैं अच्छे से कि इस, इस वोट बैंक में इनका बहुत बड़ा हस्तक्षेप नहीं कभी हो सकता है। और इस वोट बैंक में भाजपा का लगभग हंड्रेड परसेंट हस्तक्षेप है। क्यों है ये भगवे गमछी के मतलब मत समझिएगा। बहुत लोगों को लगता है कि नमन जी भाजपा के पैरोकारी करते हो, तो भाजपा के लोग जानते हैं कि हम कितना पैरोकारी करते हैं। अब फोन तक उठाता लोग नहीं है, हमको फोन आता तो हम उठाते नहीं किसी का। भाजपा की कितनी खबरें हमारे चैनल पे आप देखते हैं, खुद सोच लीजिए। लेकिन हाँ, ये बात जरूर है कि सरकार के खिलाफ एक वॉचडॉग की भूमिका में हम हैं। हमारा काम है कि सरकार की जो कमियां हो उन्हें उजागर करना। चांद में सौ खूबियां हो सकती हैं, एक दाग हमें दिख जाएगा, हम उसी को दिखा के पूरी रात गुजार लेंगे। तो ठीक है, ऐसे भी बहुत सारे आसपास न्यूज़पेपर और अखबार और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि बड़ाई कर रही हैं कि चांद से सुंदर क्या है, कविता कविताएं लिखी जा रही हैं, चकोर की तरह चांद रात भर देखते हैं, हमें दाग दिखता है, हमारी नज़र कमजोर है। नीतीश कुमार जिस तरह से ताकत बढ़ाते बढ़ाते आज जिस जिस जगह पहुंचे हुए हैं, भाजपा को डैमेज करने के लिए या भाजपा के उस कोर वोट बैंक में जिसे बंधुआ भाजपा मानती है अपना, भाजपा बंधुआ मानती है, हाँ, एकदम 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 कई नेताओं ने मुखर होकर ये बात कही है।
सवर्णों को साफ तौर पे कहते
और जिस तरह से गिरिराज सिंह हो, मंगल पांडे हो, वो नेता जिनको भाजपा पद देती है, सामने लाती है, और वो जिस तरह से अपने समाज के लिए कर पाते हैं कुछ नहीं, शून्य, ये साबित कर देता है कि कहीं ना कहीं उन, वो वो कमोडिटी बनकर फायदा उठा रहे हैं केवल। अब जो अल्पसंख्यक जो उस वर्ग है वो सवर्ण वर्ग भी बन गया है कहीं ना कहीं मानसिक रूप से, और वो उसकी गुलामी कर रहा है। एक नेता अगर उठकर चला जाता है, एक रिप्रेजेंटेशन दे दिया जाता है, चलिए भूमिहार समाज से किसी को देते हैं, चलिए ब्राह्मण समाज से किसी को देते हैं, अश्विन चौबे ब्राह्मणों के नेता है, क्या किया है ब्राह्मण संगठनों में, क्या उनके बारे में कहा जाता है? जब वो बैठेंगे तो मुझे लगता है शायद ब्राह्मण पद से ही इस्तीफा देते, जाति से ही खुद ही दे दें। वही भूमिहार गिरिराज सिंह के खिलाफ क्या लिखते हैं Facebook Twitter पर आप जाकर देखिए, बर्दाश्त नहीं होगा आप लोग को, अगर आप उनके समर्थक है तो। तो ऐसी स्थिति में इस एक बड़ा वोट वर्ग है जो कि बंधुआ कहीं ना कहीं बन गया है और जिसमें पॉसिबिलिटी है, क्योंकि वो कोर नहीं है, बात समझिए, वो बस एंटी वोटिंग कर रहा है, समझ रहे बस मुझे राजद को नहीं लाना है इसलिए वो एंटी वोटिंग कर रहा है।
भाई मुझे राजद को वोट नहीं करना है।
तो उसका फायदा और, और नीतीश से थोड़ा खफा है। देखिए बात अब समझ, नीतीश ने सवर्ण वोट बैंक हथिया लिया था भाजपा से, लेकिन 2014 की घटनाओं के बाद जब हिंदू पोलराइजेशन हुआ, नरेंद्र मोदी काफी एग्रेसिव हो गए और नीतीश कुमार के पास ऑप्शन ही नहीं बचा, ये रातों रात सेकुलर हो गए, घोषित कर दिए गए। और फिर जैसे नहीं होता कि सेकुलरिज्म के अलावा इनके पास ऑप्शन ही नहीं बचा, तो उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है मैं सेकुलर ही हूँ। और फिर बाद में सेकुलर ऐसा थोड़ी होता है, ऐसा कौन सा चोंगा है कि रंगते हैं आप तो भगवा है तो रंगते तो हरियर हो जाता है, ये कौन सा चोंगा है? इस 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 गमछे को हरा नहीं किया जा सकता है, कुछ पार्ट हरा किया जा सकता है लेकिन ये पूरी तरह से हरा नहीं हो सकता है। हाँ ये हरा होता तो भगवा कुछ पार्ट कर सकता था, मैं पूरा का पूरा हरा भगवा नहीं कर सकता था। नीतीश कुमार कर देते हैं, इनका टैलेंट है और इसीलिए इनको उपनाम दिया जाता है कई को। हम लोग तो नहीं बोलेंगे, बोलेंगे जेल जेल चल जाएंगे, हम लोग क्या बोले जाए। लेकिन यही पॉसिबिलिटीज जो सवर्णों की थी, वो जानते हैं कि सवर्ण वोलेटाइल है, वो जानते हैं कि हिंदू वोट जो है वो अपर कास्ट हिंदू वो वोलेटाइल है, उसको अगर दाना फेंकेंगे तो वो नाचते हुए आ जाएगा, वो एकदम मदारी के बंदरों की तरह एक जगह के इकट्ठा होकर वो एकदम खड़ा हो जाएगा और उसको जो कर्तव्य करेगा करेगा। उसी वोट बैंक को साधने के लिए, उसी वोट बैंक में हस्तक्षेप करने के, उसी बेस में अपनी मतलब पकड़ बनाने के लिए नीतीश कुमार ने ये चाल चली है। आज आरसीपी सिंह के माध्यम से जो जदयू शायद अकेला ऐसा पार्टी में सवर्ण प्रकोष्ठ बना ना, सवर्ण
जी, सवर्ण आयोग की स्थापना हुई है और बाकायदा नीरज कुमार ने कहा विधान परिषद में।
नहीं नहीं आयोग नहीं, आयोग नहीं, मैं पहुंच रहा हूँ, सवर्ण प्रकोष्ठ बनाया है उन्होंने।
जी
गेम यहां समझिएगा, मैं अभी आ ही रहा था उस पॉइंट पे। सवर्ण प्रकोष्ठ बनाया है उन्होंने और, और सौ सवर्ण जाति के लोग वहां ज्वाइन किए। आरसीपी सिंह भी बहुत गदगद थे कि यार सवर्ण आए हैं हमारे साथ,
हमारी पार्टी ए टू जेड की है, अब हर कोई ए टू जेड की बात कर रहा है।
ललन सिंह भी मौजूद थे, अशोक चौधरी हो सकते थे लेकिन खैर नहीं थे। लेकिन इस वोट बैंक को साधने के लिए संजय झा को भी दिल्ली भेजा गया था, संजय झा को जिम्मेवारी दी गई थी, संजय सिंह को जिम्मेवारी दी गई थी कि वो महाराणा प्रताप का आयोजन करे कार्यक्रम का।
पृष्ठभूमि पहले से तैयार है।
बिल्कुल बिल्कुल पृष्ठभूमि तैयार थी, लेकिन देखा गया कि अंत तक हम इनको अपने साथ नहीं कर पाएंगे, ये भाजपा के साथ रह के संभव नहीं कि सवर्णों को अपने पाले में कर लें, भाजपा के पाले में ही रहेंगे। लेकिन भाजपा से अलग होने के बाद सवर्णों की आवश्यकता पड़ेगी नीतीश को। वो एक बड़ा वोट बैंक जो भाजपा का बंधुआ बनना नहीं चाहता है, केवल इसलिए कि मुझे वो पसंद नहीं है मैं आपको पसंद नहीं करूंगा।
जी।
ऐसे जो समझदार वोटर्स हैं उनको अपनी तरफ नीतीश कर सकते हैं।
जी।
वो नीतीश से खफा इसलिए है क्योंकि नीतीश सड़े माने ठहरे हुए पानी की तरह हो गए हैं, सड़ांध महसूस हो रही है। नीतीश को कुछ आउट ऑफ द ऑर्डिनरी करना पड़ेगा, गलतियों को समझना पड़ेगा। आपसे शराबबंदी हुई, आपने किया, बहुत अच्छी चीज को आपने बहुत बुरा बना दिया बिहार के संदर्भ में। आपको उन गलतियों को समझना पड़ेगा, उनकी समीक्षा करनी पड़ेगी, और केवल समीक्षा बैठक नहीं, समीक्षा करनी पड़ेगी। अब मैं उस पॉइंट पर आता हूं जिस जो ये पूरी चर्चा का सबसे आइस बड़ा आइस ब्रेकर होगा और वो जो साबित कर देगा कि नीतीश कुमार डबल फेस्ड हैं इस मामले में। मैं डबल फेस्ड ही कहूंगा, दूसरा शब्द बोलूंगा तो जेल हो सकती है। नीतीश कुमार ने पिछले कई सालों से सवर्ण आयोग नहीं बनाया है। ये आयोग बिहार सरकार के अधीन होता है जिसमें सवर्णों के उत्थान, उनके जीवन, आरक्षण का उन पर असर, अलग अलग मंदिर, मठ, मस्जिद जितने भी हैं सवर्ण जाति से जुड़े हुए, उनमें क्या प्रक्रियाओं के तहत उनकी उपयोगिता हो सकती है, उनके बच्चे पढ़ रहे हैं कि नहीं, उनके युवाओं के लिए रोजगार की कैसे संभावना पैदा की जा सकती है, कहीं आरक्षण की मार तो नहीं पड़ रही है, इन सारी संभावनाओं को तलाशने के लिए एक सवर्ण आयोग का नीतीश कुमार ने ही निर्माण किया था। उस पर तब से अभी तक किसी को रखा नहीं है। अपनी पार्टी में प्रकोष्ठ है, लेकिन बिहार सरकार का जो आयोग है वो नहीं बन पाया।
उसमें कोई जगह नहीं
हाँ, सुना कि फिर से कवायद उस पर शुरू हुई है, लेकिन नीतीश कुमार ने काफी दिनों तक इस पद को खाली रखा है। तो आप उनकी मानसिकता समझ सकते हैं। नीतीश कुमार के खास भूमिहार समाज का एक वर्ग है जो कि एक खास क्षेत्र से आता है, मैं नाम नहीं लूंगा, फिर वही बात मैं कहूंगा, नाम नहीं लूंगा, उससे मैं किसी किसी को जेपर्डाइज नहीं करना चाहता। उनका मानना है, हमारे जो रिपोर्टर विशाल यादव गए थे वो स्पेशली उस क्षेत्र में, उनका मानना है कि नीतीश कुमार भूमिहार विरोधी हैं, सवर्ण विरोधी हैं। सोचिए, इतना तक आगे आके लोग कह देते हैं कि नीतीश कुमार की जो एजेंडा है उसमें सवर्णों के खिलाफ ही हमेशा कुछ ना कुछ होता है। हालांकि आरसीपी सिंह ने बहुत प्रयास किया, ललन सिंह ने प्रयास किया, आरसीपी सिंह ने तो यहाँ तक कह दिया कि नीतीश कुमार जितनी भी आज तक स्कीम लाए हैं उसमें सवर्णों, उसमें कोई जाति विशेष के लिए कोई स्कीम नहीं है। क्या क्या व्हाइट वॉश कॉन्फिडेंस झूठ बोलने का गजब है।
कॉन्फिडेंस मानना पड़ेगा,
मतलब नीतीश कुमार ने किसी
मतलब नेता बनने के लिए पहला जो है क्राइटेरिया यही है कि आप कितना कॉन्फिडेंस के साथ झूठ बोल सकते हैं, पहला क्वालिटी नेता बनने के लिए।
नीतीश कुमार जी की खासियत है, जिस रंग में होते हैं ना एकदम रंग में होते हैं। बात समझ रहे मेरा, जिस रंग में होते हैं रंग रंग में होते हैं पूरा।
पूरे रंग में हो।
और ई कब आप समझ पाइएगा, जब नीतीश कुमार को आप जब थोड़ा तुष्टिकरण हल्का फुल्का कर रहे थे, वो सेकुलर सेकुलर नया हुआ था, इस सब बात बोलने में डर लग रहा है, लेकिन फिर भी बोलना पड़ेगा क्योंकि चर्चा पे जब आपने छेड़ दिए तो मुझे बोलना पड़ेगा। जब नया नया सेकुलर हुए थे तो नहीं होता कि नया जो मेहरारू ब्याह का होता तो यहाँ तक सिंदूर लगाते, नाक से स्टार्ट करके यहाँ तक, तो यहाँ तक कर लिए थे। उस चक्कर में हज की सब्सिडी सारी चीजें वो आपको याद होंगी। आमिर सुबहानी अभी तक थे उनके साथ। मतलब ये एक खास वर्ग था, उनके गन्ना मंत्री हो या एमएलसी बनाया उन्होंने बलियावी जी को, इन सारी चीजों पर नजर अगर आप दौड़ाते हैं और आपको याद होगा संविधान को उनके पहले ही पृष्ठ पे तीन बार सेकुलर लिखा हुआ है, आ, मुस्लिम महिलाओं के लिए, मुस्लिम बच्चियों के लिए, आप इस्सत जहान के पिता के तौर पर रिप्रेजेंट भाजपा ने किया था उनको, याद कीजिए वो सारी घटनाएं। और फिर वो जब भाजपा की तरफ आते हैं, जब एक लिबरल हिंदू बनते हैं, फिर उनकी राजनीति अलग दिखती है। और आज तो पूरी तरह से भगवा में अनफॉर्च मतलब अपने मन से हो या बिना मन के हो, लेकिन आज वो उनका भगवाकरण हो चुका है। और अब जो चीजें हो रही देखिए, सवर्णों के लिए जो उन्होंने किया है वो तो वोट में उनको दिख जाता है, लेकिन आरसीपी सिंह की इन बातों को सुनकर लगता है कि आरसीपी सिंह चश्मा बहुत बढ़िया पहनते होंगे कंपनी का, कि उनको बिहार में एकदम यूनिफॉर्मिटी दिख रही है, सोशल इंजीनियरिंग दिख रहा है एकदम परफेक्ट, कि चाहे सात निश्चय हो, चाहे कोई स्कीम हो, मिड डे मील हो, इन सब सब जगह सारे जातियों के लिए किया। बिहार में आरक्षण जैसी कोई चीज है ही नहीं। देखिए, मैं आरक्षण के खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ, बात समझिए, मैं उस बारे में बोल रहा हूं कि जदयू बैठकर जो एड़ा बन के पेड़ा खाना चाह रही है, उस बारे में मैं स्पष्ट बोल रहा हूं। नीतीश कुमार की राजनीति बिहार में बेदाग नहीं है, और जो स्कीम्स उन्होंने तुष्टिकरण के तहत वोट को अपने पाले में करने के लिए किया है, अगर एक नए बनाया है राजद ने प्रवक्ता, आज बधाई भी उनको दे दिया जाए, बंटू सिंह जी को, AnantSingh के सहयोगी रहे हैं, उनकी उनसे अगर पूछा जाए कि नीतीश कुमार ने क्या किया है तो वो बताते हैं इस बारे में खुलकर। कई बार मुझसे ही बात इंटरव्यू में उन्होंने कही थी कि केवल एक समाज के लोगों को, जिस समाज से नीतीश कुमार खुद आते हैं, उन्होंने प्रशासनिक विभाग में भर दिया।
हाँ, उसके अलावा नालंदा का जिक्र बार बार होता है।
नालंदा का जिक्र तो आपको पता ही है, कितनी कितनी बातें बोलूं, सारी बातें बातों में कहीं ना कहीं रंग दिख रहा है। और जब नीतीश कुमार रंग में है तो फिर सोचना क्या है, भाजपा को डरना चाहिए।
तो ये आज का हमारा पंचनामा विश्लेषण था कि कैसे जो है बहुत ही शातिराना तरीके से जेडीयू अपने आप को मजबूत कर रही है। हमने आपको खबर भी ब्रेक किया था कैसे तमाम विधायकों को, अलग अलग दल के विधायकों को अपने पाली में कर रहे हैं, तमाम पार्टी नेताओं से मिल रहे हैं। लेकिन एक बार और जो बीजेपी का वोट बैंक है, सवर्ण बैंक वोट, अब उसको अपनाने के लिए अब जो उनके नेता हैं बार बार कह रहे हैं कि हमने बाकायदा सवर्ण प्रकोष्ठ की स्थापना करी है बिहार में सबसे पहली बार, साथ ही साथ हमारी पार्टी ए टू जेड की पार्टी है। तो कहीं ना नीतीश कुमार की नजर जो है अब स्वर्ण बैंक, स्वर्ण वोट बैंक पर है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ये माना जाता है कि आरजेडी से खफा रहती है और आरजेडी को वोट न देने के लिए वो बीजेपी के पास जाती है। इसलिए जेडीयू का जो की नजर है वो स्वर्ण वोट बैंक पर है, ताकि उसे अपने पाले में कर लिया जाए, ताकि अपनी स्थिति को मजबूत कर सके। क्योंकि राजद से पहले लड़ाई उनकी बीजेपी से है, यह मानना पड़ेगा, क्योंकि एक परिवार में अगर कोई राजा बनना चाहता है पहले उसे अपने घर में नेता के तरफ उठाना पड़ता है, यह बहुत बड़ी बात है। इसलिए नीतीश कुमार सबसे लड़ाई बीजेपी से ही है और इसको लेकर सवर्ण राजनीति जो है वो अब जोरों पर है और इसी के साथ एक बड़ा दाव चल दिया नीतीश कुमार ने। तो आज का हमारा पंचनामा विश्लेषण यही विश्लेषण यहीं तक था। आप देखते रहे Bharat Live. साथ ही साथ जो आपको यूपीआई आईडी आईडी दिख रहा है उस पर आप जहां तक संभव हो हमें डोनेट करें ताकि हम इसी तरीके से सच्ची और निर्भीक पत्रकारिता करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।